हेलो एवरीवन, आज है सिक्स्थ नवंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे दो IT कंपनियों के बारे में। पहली है HCL Technologies और दूसरी है हैप्पीएस्ट माइंड। दोनों के ही शेयर्स अगर हम देखें तो अपना काफ़ी गिरावट देखने को मिली है पिछले कुछ दिनों में। हालांकि उससे पहले हमने शानदार रफ्तार भी देखी इन दोनों ही शेयर्स में, लेकिन पिछले कुछ दिनों से प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर कुछ ज़्यादा ही हावी हो रही है। तो वीडियो में हम चर्चा करेंगे HCL Technology और हैप्पीएस्ट माइंड को लेकर कि खरीदारी के मौके यहाँ पर बन रहे हैं कि नहीं, और अगर नहीं है तो कहाँ पर है खरीदारी के मौके। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो HCL Technologies एक हज़ार एक सौ पचासी रुपये के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है और अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में ये लगातार टूट ही रहा था। एक हज़ार तीन सौ बाईस रुपये से लगातार टूटता रहा, एक हज़ार एक सौ चालीस रुपये तक पहुंचा, वापस उठने की कोशिश कर रहा है। अब देखते हैं कि कोशिश कितनी कामयाब रहती है। लेकिन पिछले एक साल का अगर हम डेटा देखें तो फिर अड़तीस परसेंट का ग्रोथ भी है। आप देखिए शेयर आठ सौ रुपए के आसपास था, बहुत बड़ी रफ्तार दिखाई, वापस टूट गया, वापस तेजी, वापस टूट गया, वापस तेजी। जाहिर सी बात है गिरावट आएगी और ये वही गिरावट है। एक हजार तीन सौ साठ रुपए के आसपास शेयर पहुंच गया था, बढ़िया तेजी इसने दिखाई थी, लेकिन अब ये प्रॉफिट बुकिंग है और भाई साहब जब भी गिरावट आती है खरीदारी के ही मौके यहाँ पर बनेंगे, क्योंकि HCL Technologies definitely long term के लिए बहुत ही बेहतरीन शेयर है। यहाँ पर अगर देखें तो बेचने की बात कोई भी नहीं कर रहा है, according to money control user हर कोई खरीदने की और होल्ड करने की ही सलाह आपको देते हुए नजर आ रहे हैं। और जो बड़े बड़े ब्रोकरेज फर्म है उनकी भी पॉजिटिव कमेंट्री है। एक हज़ार चार सौ रुपये से ज़्यादा के ही टारगेट हर ब्रोकरेज फर्म ने, हर ब्रोकरेज रिसर्च ने अपनी बातचीत यहाँ पर कही है। इतना ही नहीं, अगर हम इनके रेवेन्यू को भी देखेंगे तो हर साल का रेवेन्यू पिछले साल के मुकाबले ज़्यादा है। पचहत्तर हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू इन्होंने कमाया था। और प्रॉफिट अगर हम देखें तो प्रॉफिट भी ग्यारह हज़ार करोड़ से ज़्यादा का प्रॉफिट है। और हर साल का रेवेन्यू, सॉरी, हर साल का प्रॉफिट पिछले साल के मुकाबले ज़्यादा है। तो भैया HCL Technologies कोई छोटी मोटी कंपनी पहली चीज़ तो नहीं है, ठीक है। और आने वाले समय में ये ही IT कंपनियां और ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर सकती है। कोई महंगे वैल्यूएशन के ऊपर भी शेयर नहीं ट्रेड कर रहा है। अट्ठाईस का पीई है जबकि सेक्टर पीई अड़तीस के करीब का है, तो भैया सस्ता ही मिल रहा है अभी भी।
According to Money Control user 76% analyst आपको खरीदारी करने की सलाह देते हुए नजर आ रहे हैं। खरीदने का अभी भी सही मौका है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है, अच्छा डिविडेंड पे कर रहा है, अच्छा रिटर्न आपको लॉन्ग टर्म में कमा कर दिया भी है। डिविडेंड और शेयर, और अगर हम बात करें डिविडेंड की ही, तो इस साल 5 बार इन्होंने डिविडेंड दिया है, सालाना 5 बार ये डिविडेंड पे करता है। अक्टूबर में पे किया 10 रुपए का, जुलाई में पे किया 6 रुपए का, अप्रैल में पे किया 6 रुपए का, अप्रैल में दोबारा 2 बार इन लोगों ने आपको डिविडेंड पे किया था 6 रुपए और 10 रुपए, और तो और जनवरी में 4 रुपए। मतलब भाई साहब डिविडेंड से ही अच्छा खासा आपको यहाँ पर जो रिटर्न है वो कमाने का मौका मिल रहा है। बोनस भी देखे तो अच्छा खासा बोनस भी पे करता है। 2019, 15, 6 में इन्होंने बोनस अच्छा खासा पे किया हुआ है, तो अच्छे बोनस मिले हैं यहाँ पर। तो देखिए लॉन्ग टर्म के लिए अगेन मैं कह रहा हूँ HCL Technology डेफिनेटली मुझे पसंद आता है ये शेयर, जब भी टूटेगा खरीदारी के मौके होंगे। लेकिन एक चीज डिस्क्लेमर के साथ कह दूं कि हर एक बड़ी रफ्तार के बाद हल्की सी प्रॉफिट बुकिंग आती ज़रूर है। अगर वो वक्त आपने निकाल दिया तो डेफिनेटली एक अच्छी तेज़ी का फ़ायदा उठा सकते हैं। गिरावट का वक्त है, मैं यही कहूँगा कि हर 100 रुपये की गिरावट में थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी को ऐड करते चले जाइए लॉन्ग टर्म के लिए, और लॉन्ग टर्म में डेफिनेटली पोटेंशियल है इस कंपनी में और बेहतर रिटर्न कमा कर देने का। दूसरी और अगर हम बात करें, एक और कंपनी है और वो है हैप्पीएस्ट माइंड। हैप्पीएस्ट माइंड की मैं बात करूँ तो एक हज़ार दो सौ पचासी रुपये का ये शेयर है और इसमें आपको मुहूर्त ट्रेडिंग वाले दिन 4% से भी ज़्यादा का ग्रोथ देखने को मिला था, वरना उससे पहले ये लगातार टूट रहा था। आप देख सकते हैं शेयर एक हज़ार चार सौ पंद्रह रुपये के आसपास था, लगातार टूट कर ये 1233 पे गया था। मुहूर्त ट्रेडिंग वाले दिन यहाँ पर तेज़ी देखने को मिली ज़रूर है, लेकिन पिछले एक साल का ग्राफ देखें तो पता चलेगा कि 300 रुपये का शेयर देखते देखते 1500 रुपये से भी ऊपर निकल गया था। थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आई, दोबारा दौड़ गया, ये 1500 पर दोबारा गया, दोबारा अभी गिरावट चल रही है, लेकिन दोबारा ऊपर जाने का दमखम रखती है ये कंपनी। हैप्पीएस्ट माइंड को लेकर अगर हम यहाँ पर बातचीत करें तो according to Money Control user 8% लोग बेचने की बात कर रहे हैं, 92% लोग खरीदने की सलाह आपको देते हुए नजर आ रहे हैं। ब्रोकरेज फर्म के आर चौकसी की माने तो अक्यूमुलेट करने की सलाह है और 1500 रुपए से भी ज़्यादा का टारगेट इन्होंने दिया हुआ है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो रेवेन्यू लगातार इनके इंक्रीज हो रहे हैं, 760 करोड़ के रेवेन्यू है, प्रॉफिट्स भी इनके लगातार बहुत तेजी से इंक्रीज हो रहे हैं, 160 करोड़ पहुंच चुके हैं, जो कि अच्छी बात है। दूसरी ओर हैप्पीएस्ट माइंड में अगर देखें तो खरीदारी का मौका अभी भी है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, लेकिन, लेकिन 109 का पी रेशियो इसका है हैप्पीएस्ट माइंड का।
और दूसरी ओर HCL का 28 का है। तो वैल्यूएशन की बात करें तो HCL अभी भी सस्ता है, हैप्पीएस्ट माइंड महंगा है। क्योंकि सेक्टर भी तो भैया डेफिनेटली दोनों एक ही सेक्टर से बिलोंग करते हैं तो सेम ही रहेगा। 100% एनालिस्ट यहाँ पर खरीदारी करने की सलाह देते हुए नजर आ रहे हैं हैप्पीएस्ट माइंड में। खरीदारी का मौका है, लेकिन रेड फ्लैग है क्योंकि स्टॉक जो है वो ASM लिस्ट में है। मतलब यहाँ पर ये ऐसे स्टॉक को यहाँ पर शामिल किया जाता है जहाँ पर डेफिनेटली अगर देखा जाए तो मैनु-, स्टॉक मैनिपुलेशन के चांसेस होते हैं, जहाँ पर ये होता है कि भैया ये और मतलब काफ़ी अनजस्टिफाई तरीके से ट्रेड करते हैं। दूसरी ओर शेयर होल्डिंग की हम बात करने जाए तो शेयर होल्डिंग में प्रमोटर के पास देखें तो 53.25% की होल्डिंग है, ठीक है। लेकिन जो सबसे हैरान करने वाली बात है वो ये है कि यहाँ पर म्यूचुअल फंड जो है वो भैया एग्जिट कर रहे हैं। मार्च में देखें तो म्यूचुअल फंड की 6.5% की होल्डिंग थी, आज सितंबर में 1.47, 5% की होल्डिंग भैया म्यूचुअल फंड ने बेच दी 6 महीने के अंदर। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन की बात करें तो जहां थे वहीं पर है। एफआईएल की जो 7% की होल्डिंग थी वो भी वहीं पर है। खरीदारी कौन कर रहा है यहाँ पर? रिटेल इन्वेस्टर्स, 32% की होल्डिंग उनकी हो गई है, 37, 38। इवन प्रमोटर ने भी शेयर बेचे हैं यहाँ पर, थोड़ी बहुत होल्डिंग प्रमोटर ने बेची, हालांकि उतनी ही है 53.25। मतलब अगर हम देखने की कोशिश करें थोड़ी बहुत क्वांटिटी, मतलब बहुत ही माइनर क्वांटिटी प्रमोटर ने बीच में बेची हुई थी। और इनसाइडर ट्रांजेक्शन समरी की तरफ अगर मैं आपको लेके चलूँ तो जो लास्ट जो ट्रांजेक्शन हुए हैं अगस्त महीने में वो बिकवाली के हुए हैं, एम्प्लॉयज़ के द्वारा काफ़ी ज़्यादा बिकवाली यहाँ पर की गई है थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में शेयर्स की। तो देखिए दोनों में से अगर मुझे कंपेयर करना है तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि HCL टेक्नोलॉजी ज़्यादा सस्ता मिल रहा है। और यहाँ पर दूसरी चीज़, कंपनी बहुत बड़ी है और गिरने के चांसेस बहुत कम है इसके, और इस पर भरोसा किया जा सकता है। हैप्पीएस्ट माइंड भी बेहतरीन कंपनी है, नो डाउट काफ़ी शानदार कंपनी है ये भी। लेकिन अगर दोनों में से किसी एक को चुनना पड़े तो भैया मैं HCL को चुनूंगा, भले ही मुझे यहाँ पर रिटर्न काफ़ी कम मिलेगा कंपेयर टू हैप्पीएस्ट माइंड, लेकिन एक माइंड, एक पीस ऑफ माइंड यहाँ पर ज़रूर रहेगा कि यार HCL Tech एक बहुत बड़ी गिरावट नहीं दिखाएगा। हैप्पीएस्ट माइंड अच्छी कंपनी है, बेहतर कंपनी है, डेफिनेटली खरीदारी करी है तो बने रहना चाहिए यहाँ पर। दूसरी ओर कंपनी की अगर हम बात करें हैप्पीएस्ट माइंड की, तो कंपनी अपनी जो यूएस के ऊपर डिपेंडेंसी है उसको कम करना चाहती है आने वाले समय में, और इसीलिए मतलब बा-, बाकी जगहों से अपने रेवेन्यू को बढ़ाने की कोशिश करेगी। इंडिया में जितनी भी आईटी कंपनी है बड़ी बड़ी, चाहे टीसीएस हो, इन्फोसिस हो, विप्रो हो, ये सारी कंपनियों की जो डिपेंडेंसी है वो यूएस पे सबसे ज़्यादा है। 90% से भी ज़्यादा का रेवेन्यू उनका सिर्फ यूएस से निकल कर आता है। तो वो चीज़ भी यहाँ पर देखनी रहेगी। ओवरऑल मैं यही कहूँगा दोनों ही कंपनी मुझे पसंद है और दोनों में ही खरीदारी के मौके हैं। हर 100 रुपये की गिरावट में आप थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी लॉन्ग टर्म के लिए ऐड करके चल सकते हो। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक कर, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और हैप्पीएस्ट माइंड और HCL टेक्नोलॉजीज दोनों के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.